हेलो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे कि अगर आपने GEC रायपुर मांगा और आपको जगदलपुर मिल गया, और अगर आपने GEC बिलासपुर मांगा और आपको जगदलपुर मिल गया, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। और अगर आपने अपने ब्रांच में एडमिशन लेना चाह रहे हैं लेकिन आपको कोई दूसरा ब्रांच प्रोवाइड हो रहा है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। अगर आपका परसेंटेज कम है या एवरेज है, आपको लगे कि सेकंड काउंसलिंग या थर्ड काउंसलिंग में आपको दूसरा गवर्नमेंट का कॉलेज मिलना आसान नहीं है, तब आप उस पर क्या करेंगे, एडमिशन करा लेंगे। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ तो मैं आपको आगे बता रहा हूँ। तो सबसे पहले समझिए ब्रांच चेंज ऑप्शन। अगर आप computer science, IT, electrical, mechanical, civil, इन किसी भी ब्रांच में आप जाना चाहते हैं, माइनिंग हो गया, सारी चीज़ें, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, या मुझसे जो ब्रांच छूट रही है, आपका जो स्ट्रीम है वहाँ अगर आप जाना चाहते हैं, आपको दूसरा ब्रांच मिल जाता है और अगर आपका परसेंटेज कम है तब आपको एडमिशन ले लेना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ तो समझिए, ये जितने भी ब्रांच है इनके first semester, first semester, second semester, इन दोनों सेमेस्टर का जो सब्जेक्ट होता है वो कॉमन होता है, फाउंडेशन होता है। कहने का मतलब ये कि एक साल हर ब्रांच को एक चीज़ पढ़ना रहता है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि जब आप सेकेंड ईयर में आएंगे एक साल पढ़ने के बाद, या उसको हम थर्ड सेमेस्टर भी कहते हैं क्योंकि यहाँ सेमेस्टर वाइज होता है, उस टाइम आपको कॉलेज के थ्रू आपको एक मौका मिलता है। क्या मौका मिलता है? आप अपने ब्रांच में वापस जा सकते हैं, आपको ब्रांच चेंज करने का मौका मिलता है। अगर आप सिविल में हैं, आपको मैकेनिकल चाहिए तो आप मैकेनिकल में जा सकते हैं, अगर आप मैकेनिकल में हैं तो सिविल में जा सकते हैं, कंप्यूटर वाला आईटी में जा सकता है, आईटी वाला इलेक्ट्रॉनिक्स में, इसी तरह से अदर अदर ब्रांच में आप जा सकते हैं। अब ये किस बेस पर होता है तो देखिए, हमेशा क्या होता है, एडमिशन पूरी तरीके से फुल नहीं हो पाता है, तो एडमिशन मिलने के बाद भी कुछ बच्चों का एनआईटी में, कुछ बच्चों का आईआईटी में सिलेक्शन हो जाता है। तब आपको क्या करता है, कॉलेज नोटिस निकालता है कि आप अपना ब्रांच फिर से चेंज करना चाहें तो आप चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉलेज के थ्रू क्या होता है, चेंज हो जाता है और इस पर जो यूनिवर्सिटी है, सी एस बी टी ओ जिसको बोलते हैं, वो अप्रूवल देता है। हाँ, यहाँ पे ये कंडीशन है कि आपका जो एग्ज़ाम फर्स्ट ईयर का है उस पर आपका क्या हो, बहुत ही कम आप उसमें फेल हो, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, फेल नहीं होता है, बैक लगता है। बैक लगने का मतलब ये होता है कि आप ये एग्ज़ाम को फेल किए तो आप अगले सेमेस्टर में, अगले ईयर में चल देते हैं, लेकिन आपको पुराना जो आपने फेल किया है पेपर उसको आपको अगले बार फिर से पास करना रहता है, ये रहता है। और जो दसवीं बारहवीं में जो होता है, ठीक है, इस पर क्या होता है, अगर आप फेल हो गए तो आपको फिर से दसवीं बारहवीं वापस से पढ़ना रहता है, लेकिन इंजीनियरिंग में ऐसा कुछ नहीं है। अब बात करते हैं कॉलेज चेंज ऑप्शन। यहाँ पे क्या होता है, जीसी टू जीसी। छत्तीसगढ़ में देखिए अभी तीन जीसी है, चौथा पे क्या है, अप्रूवल पेंडिंग है जो कि लखनपुर में है। कौन कौन सी जीसी है, गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज रायपुर है, गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज बिलासपुर है और गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज जगदलपुर है। तो आपको चाहिए था रायपुर, मिल गया जगदलपुर।
और आपका परसेंट कम है तो आप आराम से जाइए जगदलपुर में एडमिशन कराइए। अब आपको क्या होगा, जब आप थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन कराएँगे अगले साल, जब आप सेकेंड ईयर में रहेंगे उसी को आप थर्ड सेमेस्टर भी कहेंगे, तो वहाँ पे आपको एक फॉर्म मिलेगा। उस समय एक फॉर्म निकलता है कि आप चाहें तो कॉलेज चेंज कर सकते हैं। रायपुर वाला बिलासपुर जा सकता है, बिलासपुर वाला जगदलपुर जा सकता है, जगदलपुर वाला वापस से रायपुर या बिलासपुर जा सकता है। इसके लिए आपको दो चीज़ों का ज़रूरत पड़ता है। पहला ये चीज़ कि आप अगर जीसी जगदलपुर से रायपुर की तरफ जा रहे हैं तब आपको क्या होगा, जीसी जगदलपुर और जीसी रायपुर, इन दोनों के प्रिंसिपल सर का आपको परमिशन लेना होगा। इन दोनों कॉलेज के प्रिंसिपल सर को अगर आप जब कन्विंस कर लेंगे तब आपको क्या होगा, वहाँ पे आपको जाने का मौका मिल जाएगा। आप किस बात पे जा सकते हैं कि आपका तबीयत ठीक नहीं रहता है, आपकी फैमिली को प्रॉब्लम है, ऐसे बहुत सारे वहाँ उस समय टाइम पे मिल जाएंगे। बहुत सारे ऐसे चीज़ें रहता है, कंडीशन रहता है, आप अपने वाजिब कंडीशन को बताकर कॉलेज चेंज या कॉलेज ट्रांसफ़र ले सकते हैं। तो आपका जो नाम है वो जगदलपुर में चलेगा और अगर आप रायपुर में ट्रांसफ़र हो रहे हैं तो आप वहाँ पढ़ाई कंटिन्यू करेंगे। आपको एग्ज़ाम देने वापस जगदलपुर आना पड़ेगा, लेकिन आपका पढ़ाई जो तीन साल चार साल जो आपका बी का रहेगा, तो वहाँ पे आपको क्या होगा कि आपका कॉलेज जो पुराना है, जहाँ पे आपको आप एक्चुअल में एडमिशन मिला है, वहाँ पे आपका नाम चलेगा, वहाँ पे आपको एग्ज़ाम देने जाना पड़ेगा। बट आपने जहाँ कॉलेज चेंज किया वहाँ आपको पढ़ने का परमिशन मिल जाता है। तो इसके रिगार्डिंग आपको कोई डाउट आता है तो आप कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूँगा कि आपके डाउट पर एक और वीडियो बना दूँ।